Top 5 Best Laptop for Students के लिए तो बही अगर आप पढ़ते हो College University में कहीं भी पढ़ रहे हो and अगर आपका budget 40,000 है 40,000 के budget में आप एक laptop पर लिना जाते हो जिस पर आपने 1080 पर वीडियो एक्टिंग भी करने है नॉर्मल साइटिंग पर गेमिंग भी करना जाते हो तो MS Office पे काम भी करना जाते हो जाँ फिर अगर आपको Heavy Software पे काम भी करना जाते हो ये वीडियो में specially आपके लिए करऊ प्लस में आपको कहा देना जाते हो अगर मैं आपको i3 processor भी बताऊंगा ना वो भी आपको 11th generation के साथ देखने का मिलता है जो कि latest processor है तो वीडियो के साथ बने रहना इसके पड़ मत करना स्टार्ट करते हैं सबसे बहले बात करते है number 5 की number 5 की बात करूँ number 5 पर यार मैंने रखी है MI Notebook 14 को तो सबसे पहले मैं आपको बता दो इसको number 5 पर रखने का एक रीजन है वो यह रीजन देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन upgrade करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में minus point आ जाता है अगर इसके मैं price range की बात करूँ आपको 41,000 के budget में MI Notebook 14 देखने को मिल जाते है इसका display quality बहुत ही है build quality बहुत अगरी मिल जाते है उसके साथ साथ भी अगर आप data इंट्रीस करते है जाए अगर आपका काम कोई ऐसा आपको keyboard पर जाधा काम करना पड़ता है आपके लिए यह best deal हो जकते है प्लस आपको full HD प्लस इसके साथ web camera free देखने को मिल जाता है तो प्लस पॉइंट तो इस laptop के देखने को मिल जाता है लेकिन मानस पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप RAM को upgrade नहीं कर सकते अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता है तो यह 12 GB ही अगर आपको देखने को मिल जाता है आपको MX350 2GB भी देखने को मिलता है लेकिन 2GB का जो price है वो जादा increase हो जाता है वो आपको 47,000 के budget में देखने को मिलता है तो इस budget energy में अपने price range से वो बहुत आगे निकल जाता है तो मैं आपको recommend निकलता है तो आपको upgrade करने का option भी तो नहीं मिलता ना तो अगर आपने MI के और जाना है आप जा सकते हो मैं ऐसे नहीं कहा रहा है आप नहीं जा सकते हो आपको build quality वगर आप बहुत अगरी मिल जाती है design look वगर आप भी बहुत है यह display quality भी बहुत अगरी मिल जाते है तो यह display की बातों को 14-inch full HD plus display देखने को मिल जाती है जो की anti-glade display प्रसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मिल जाती है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है SSD का benefit यह होता है अगर आप data गरा ज्यादा transfer करते हो वो बहुत जल्दी हो जाता है इस comparison किया जाए HDD के साथ ही यह graphic card की बात करूँ आपको Intel UHD graphic card देखने को मिल जाता है प्लस आपको MX350 भी मिल जागा 2GB के साथ लेकिन उसका price आपके budget से अपपर चल जाएगा ठीक है उप्रेणी system की बात करो आपको Windows 10 लेटेस्ट वर्जन 64 bit के साथ battery की बात करो आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है प्लस आपको 65 वोड का fast charger देखने को मिल जाता है price की बात करो आपको 41,000 के budget में MI notebook 14 देखने को मिल जाएगी तो यह main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook 14 के वैसे यार laptop पूरा लोड़ेड है लेकिन यार बहुत बंदे मुझे मैसी करते हैं कि मुझे HP का laptop चाहिए मुझे Dell का laptop चाहिए इस बड़र देख में एक ट्रस्ट बना हुआ है लोगों का कि HP का laptop बहुत अगड़ होता है तो यार यह laptop आपको मतलब ब्लैक कलर में इसका कलर बहुत उट करता है मैं आपको recommend भी करना जाता हूँ अगर आपने लेना है तो ब्लैक कलर मुझे जाधा सी उट लगा आप उसके और जा सकते हो प्लस आपको 14-inch की display देखने को मिल जादी जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी आपको i3 देखने को मिल जाता है 10th generation के साथ प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी 8GB RAM भी मिल जागी जिसको आप 16GB तक expandable भी कर सकते हो तो यार अगर आपने कोई heavy software यूज करना है आफिस वर्क के लिए चाहिए है जा स्टुडेंट ऊपर पर ठीक है multi-tasking करनी है या अगर आपने daily use के लिए इस laptop को लेना है तो आप ले सकते हो easily normally आप काम कर सकता आपको कोई भी इशू नहीं आने वाली यार आपको i3 देखने को मिल जाता है 10th generation के साथ वो भी सच में बहुत जादा तक रहा ठीक है आप जा सकते हो HP 14 के और अभी बात कर लेते हैं थोड़ी सिसकी main specification तो यह display की बातों को 40 inch full HD plus display मिल जाते है जो की 16 refresh rate क साथ आती है पुर्साइसर की बातों को i3 10th generation के साथ में मिल जागा आपको 11th generation के साथ में मिल जागा लेकिन 11th generation का price increase हो जाता है वह आपको 42,000 के बज़र में या 43,000 के बज़र में देखने को मिल जाता है तो बही अगर आप extra pay कर सकते हो आपको HP का ही laptop चाहिए तो मैं आपक 16 GB तक प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाता है आपको 256 GB मिल जागी आपको 512 GB मिल जागी लेकिन उसका price ओड़ा से increase हो जागा ठीक है ग्राफिक कार आपको integrated graphic card मिल जाता है अभी बात करते है integrated graphic card and dedicated graphic card में क्या देखने को मिल जाता है तो या जो dedicated graphic card होता है उसका storage अपना होत मतलब आपको काम कर रहे हो ग्राफिक card को कोई जरूरत बढ़ती है RAM की जा स्टोरेज की तो वो RAM से ही लेगा उसका कोई अपना storage नहीं देखने को मिल जाता है तो उसको कहते है integrated dedicated dedicated होते है जिसकी अपनी storage होती है like 2 GB 4 GB 8 GB जितना भी मतलब होता है ठीक है operating system की बात करूं आप आपको Windows 10 देखने को मिल जाता है प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी बैकप प्रवाइड कर देता है price की बात को 40,500 के बजरे में HP 14 देखने को मिल जाता है तो बही main specification तो मैंने आपको बता दिये plus मैं आपको कहा द innovation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पीकर ब्लैक कर बहुत सही लगता है अगर कोई भी बन्दा ब्लैक कलर में ले रहा है तो बही मुझे कि मैंट्श एक्शन में जरूर बताना की भाई मैंने ब्लैक कलर में लिया और लिंक पर वाड़ किया आपको description box में देखने को म मिल जाता फ्लस इसके साथ आपको लेंवो बैद बी देखने को मिल जाते है जो की लेन वो लैक टॉप बैक बैग है जिसके की मैं बात करा मको 700 के बंद देखने को मिल ना तो आप अंदाशा लगा सकते हो कि ये laptop आपको 35,000 के बज़र में देखने को मल जाता है and specification भी बहुत अगरे मिल जाते है मैं आपको specification बता देता हूँ आपको i3 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप expandable कर जाकते हो 12GB तक प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी lightweight laptop प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 version तो यह main specification मैंने आपको बता दिया Lenovo IdeaPad Slim 3i के यह specification के according बहुत ज़्यादा तगड़ा है price के according बहुत ज़्यादा सही है end जो बैग देखने को मिलता है उसका price 2000 देखने को मिलेगा अगर आप search out करना चाहते हो आप दे सकते हैं Amazon आपके फून में भी है flip card आपके फून में भी आप search out कर लेना आपको देखने को मिल जाएगा 2000 के बजड़े में वह बैग देखने को मिलता है तो यार इस laptop का budget जो है वह 35,000 हो जाता है अगर हम उस पर उस बैग को निकाल देते हैं ठीक है तो आप देख लेना अगर आप इसकी आउर जाना चाहते हो आप जा सकते हो आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करूँ नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस Zenbook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले आपको lightweight and stylish design देखने को मिल जाता है इसके color वगारा बहुत प्यारे हैं आपको बहुत पसंद आने वाला है प्लस असूस एक trusted brand है टॉप brand में से आता है तो प्लस अगर आपने इस laptop की और जाना है आप जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाता हूँ यह 2020 model है इसके price range की बात करूँ यह laptop आपको 41,000 यह 42,000 के बढ़र में मिलेगा बट वह अगर आप इसको ले ले तो आपके लिए best deal हो सकते है आपको i3 11th generation के साथ मिलता जो की latest प्लस आपको फिंगर प्रिंट भी देखने को मिलेगी मैं आपको पहले ही बदा जुका हूँ कि आपको इसकी वेड की बाग करूँ आपको वान केजी 800 ग्राम में असूस विवोविक अल्ट्रा 15 देखने को मिल जाता है मैं आपको जो में स्पैस्फिकेशन है थोड़े से बता देता हूँ आपको डीपली थोड़ा सा पता चार जाएगा तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.6 फुल एश्टी प्लस देखने को मिल जाते है तो यार मैं आपक एक चीजर रिक्मेंट और करना चाता हूँ अगर आपको वांट यह डेघ दिखने को मिलते है यार उस की और बिल्कुल मत जाना ऐसे मत देखना जैए अगर आपकोछाइन डाटा वा 1 त्रांसवर करता ही है जल्दी कर देता ह। किया जाए ish 2डी डी के साथ ग्राफिक आठ की बात करूं आपको इंटिए्ड इस वंद्न मिल जाथे प्रेश आपको एमस ओफिस मिल जाता है 2019 वर्जन बैंटरी की करूँ आपको five to six hours का battery backup पर रवाइड कर देता प्राइस की बात करूँ मैंने आपको पहले बता दिया कि आपको 41,000 के बज़ेड में या 42,000 के बज़ेड में यह स्पैसिफिकेशन के साथ असूस वीवबुक फॉल्टरा 15 देखने को मिल जाएगा तो बही में स्पैसिफिकेशन तो मैंने बता दिया आपको असूस लैप्टॉप के अभी ज़्यादा समय खराब नहीं करते हैं आगे बात करते हैं नंबर वान की बात करने से पहले मैं आपको इतना कहा दना चाता हू मैं आपको रिक्रमेंट करना चाता हूँ आप चल जाना इस से इस पायर फाइब के और अगर इस लैप्टॉप की बात करूँ आपको आई फाइब देखने को मिल जाएगा टैंथ जमरेशन के साथ आपको इट जीबी मिल जाती है जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो शिक्स् परफेक्ट डील हो सकता है एंड ये आपको फॉरी फाउजन के बदर में मिल जाएगा मैं इसका लिंक परवाइड कर दूँगा कई पर इसकी आफर बगारा भी लगती रहती है और भी सरस्ते में देखने को मिल जाता है लेकिन अभी इसकी आफर बगारा नहीं देखने को म प्रोसेसर की बातों को आई 5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको expandable भी कर सकते हो प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार्ड की बातों को NVIDIA G4 MX350 देखने हो मिलता है जो की 2GB के साथ आता है प्रेडिन सेस्टेंग की बात करूँ आपको Windows 10 दे जाते है तो जो बैंटरी है वो ज्यादा नहीं लगने वाली ठीक है प्राइस की बात करूँ आपको 45,000 के बज़र में इससर इसपायर 5 देखने को बल जाता है अगर आपने video editing चरने के gaming करने है जा अगर आपने कोई भी software यूज़ करना है आप इस laptop के और जा सकते हो बहुत अगरा मिल जाता है उसके बात अगर आपने as a creator काम करना as a developer काम करना student office पर के लिए चाहिए अगर आप teachers और पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए भी ये laptop perfect deal ह हो सकते हैं आप इस laptop के और जा सकते हैं अगर आपका 40,000 यह है तो असूस के और से जो laptop बताया वह आपके लिए बैस्ट है अगर आपका बैस्ट चालिस अजार से भी कम है तो भई लिनोव ओ आइडिया पैट सलें जैसे बीघर नहीं जाते हो आप सकते हैं आप अगर आपको वीडियो में आपको ना